नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका लेयर थ्री एजुकेशन में। और आज हम पढ़ेंगे मैथ pedagogy का मॉक टेस्ट सातवां। छः वीडियो पहले मैं बना चुका हूँ, आज हम पढ़ेंगे सात। इससे पहले मैंने आपके लिए हिंदी के भी वीडियो बनाए जो आप सभी को बहुत अच्छे लगे और अच्छे अच्छे कमेंट आए, उन सभी को धन्यवाद। आज हम करेंगे maths pedagogy का पंद्रह क्वेश्चन, जिसमें मैंने आपको छः वीडियो बनाए हैं, एक सौ पंद्रह क्वेश्चन उसमें करा दिए हैं। अगर जिस किसी ने नहीं देखे हैं तो प्ले लिस्ट में जाके पहले वो पुराने वीडियो देख लें। आज एक और वीडियो बनाऊंगा मैं, मॉक टेस्ट सातवां रहेगा, इसमें मैं आपको पंद्रह क्वेश्चन कराऊंगा। तो बढ़ते हैं अपने पहले क्वेश्चन की ओर। हमारा पहला क्वेश्चन दिख रहा होगा आपको कि मूल्यांकन का उद्देश्य है पाठ्यक्रम में आवश्यक संसाधनों का संशो सॉरी संशोधन करना, परीक्षा प्रणाली में सुधार करना, विद्यार्थियों को उत्तम ढंग से पढ़ाना या उपरोक्त सभी। तो हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी। मूल्यांकन का क्या क्या उद्देश्य है? तो मूल्यांकन का उद्देश्य होता है पाठ्यक्रम में आवश्यक संशोधन करना, संशोधन करना पाठ्यक्रम में, उसके बाद परीक्षा प्रणाली में सुधार करना, उसके बाद विद्यार्थियों को उत्तम ढंग से पढ़ाना, यह सब मूल्यांकन के उद्देश्य हैं। तो हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। विषय वस्तु का मूल्यांकन आधारित होता है वार्षिक बाह्य परीक्षण, आंतरिक और बाह्य दोनों परीक्षण, आंतरिक परीक्षण या इनमें से कोई नहीं। तो हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, आंतरिक और बाह्य। ये क्या है? यह लिखा गया डबल, आंतरिक और बाह्य दोनों परीक्षण। विषय वस्तु का मूल्यांकन आधारित, विषय वस्तु का मूल्यांकन आधारित करता है किस पे? आंतरिक परीक्षण और बाह्य परीक्षण दोनों पर इसका मूल्यांकन आधारित करता है। आपको एक कॉपी पेन लेके बैठना है, उसमें आपको जो सही लगे वो निशान लगाना है और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि मेरे पंद्रह में से इतने नंबर आए। ठीक है, हम बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, किस परिकल्पना का परीक्षण करने के लिए करते हैं? हमारा चार ऑप्शन है, परीक्षण, परीक्षा, मूल्यांकन और परिणाम। सही आंसर बताएं क्या है इसका होगा। किसी परिकल्पना, क्या लिखा हुआ है? किसी परिकल्पना का परीक्षण करने के लिए हम क्या करते हैं? परीक्षण करते हैं, परीक्षा लेते हैं, मूल्यांकन करते हैं या परिणाम आता है। बताएं आप क्या होगा इसका आंसर। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, परीक्षण करते हैं। किसी भी परिकल्पना का परीक्षण करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है? किसी भी परिकल्पना का परीक्षण करने के लिए हमें परीक्षण करना पड़ता है। ठीक है, बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। ये सारे क्वेश्चन मैंने पुराने एग्जाम पेपर से लिए हुए हैं, सारे आए हुए क्वेश्चन है। तो हमारा क्वेश्चन है, क्षेत्रमिति के इकाई पर आधारित पाठ्य योजनाओं में शामिल एक अनुदेशनात्मक उद्देश्य इस प्रकार था। किस प्रकार? कि शिक्षार्थी गणित के अनुप्रयोग को समझ सकते हैं। यह अनुदेशात्मक उद्देश्य क्या कहलाता है? यह सही उचित है क्योंकि किसी को भी प्राप्त ज्ञान का अनुप्रयोग करने के योग्य होना चाहिए। दूसरा है अनुचित है क्योंकि उद्देश्य स्पष्ट हैं और खराब तरीके से परिभाषित हैं। तीसरा ऑप्शन उचित है क्योंकि गणित के सभी इकाइयों का उद्देश्य ही है। चौथा है कि उचित है क्योंकि क्षेत्रमिति पर आधारित इकाइयों के दैनिक जीवन उपयोग में। आपको एक बार इसको पढ़ना पड़ेगा और इसके आंसर लगाने पड़ेंगे क्योंकि एग्जाम में ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं घुमावदार। तो हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। क्या है? शिक्षार्थी गणित के अनुप्रयोग को समझ सकते हैं। यह अनुदेशात्मक उद्देश्य क्या कहलाता है? तो यह अनुचित नहीं है, यह उचित है क्योंकि गणित के सभी इकाइयों का उद्देश्य ही है। क्या है कि इसका अनुप्रयोग करना और अनुदेशात्मक का उद्देश्य पता करना। हमारा अगला क्वेश्चन है, गणित में दुसंचिता के लिए निम्नलिखित में से कौन सा घटक उत्तरदायित्व नहीं है? क्या है? कौन सा घटक उत्तरदायित्व नहीं है? पाठ्यक्रम, विषय की प्रकृति, लिंग परीक्षण की या परीक्षा पद्धति। तो हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, लिंग परीक्षण की। गणित में दुसंचिता के लिए निम्नलिखित में कौन सा घटक उत्तरदायित्व नहीं है? तो लिंग परीक्षण, यह दायित्व उत्तरदायित्व नहीं है। पाठ्यक्रम उत्तरदायित्व है, विषय की प्रकृति भी है, परीक्षा पद्धति भी है। ऑप्शन नंबर सी हमारा सही आंसर होगा कि लिंग परीक्षण उत्तरदायित्व नहीं है। हमारा अगला क्वेश्चन है, गणित सार संग्रह के लेखक कौन है? गणित सार संग्रह के लेखक कौन है? आर्यभट्ट, भास्कराचार्य, महावीराचार्य या ब्रह्मगुप्त? तो हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, महावीराचार्य। गणित सार संग्रह के लेखक कौन है? गणित सार संग्रह के लेखक हैं महावीराचार्य। हमारा अगला क्वेश्चन है, एक बच्चा जिस अवस्था में सभी संबंधित संक्रियाओं को करने में सक्षम, भिन्नों के संप्रत्यय की व्याख्या करने में भी संख्या में वह अवस्था है। हमारे सामने चार ऑप्शन है, संक्रियात्मक अवस्था, आरंभिक अवस्था, परिमाणात्मक अवस्था या विभाजनात्मक अवस्था। तो हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, संक्रियात्मक अवस्था। एक बच्चा जिस अवस्था में सभी संबंधित संक्रियाओं को करने में सक्षम है, तब भिन्नों के संप्रत्यय की व्याख्या करने में भी संख्या में कौन सी अवस्था में है? तो वह है संक्रियात्मक अवस्था में। हमारा अगला क्वेश्चन है, कक्षा दूसरी के विद्यार्थियों को एक शिक्षक जोड़ सिखा रहा है, निम्नलिखित में से कौन सी युक्ति का अनुसरण सर्वाधिक उपयुक्त है? मतलब दूसरे की एक कक्षा का विद्यार्थी एक, एक शिक्षक दूसरे के विद्यार्थियों को जोड़ करना सिखा रहा है, तो निम्नलिखित में से कौन सी युक्ति का अनुसरण सर्वाधिक उपयुक्त है? कक्षा दूसरी में शाब्दिक वस्तुओं को न कराया जाए, शब्द प्रयोग का प्रयोग केवल मूल्यांकन हेतु किया जाना चाहिए। तीसरा, योग को शाब्दिक प्रश्नों द्वारा प्रस्तुत करना चाहिए। और चौथा है, शाब्दिक प्रश्नों को अध्याय के अंत में कराया जाना चाहिए। तो हमारा सही आंसर क्या होगा? हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, योग को शाब्दिक प्रश्नों द्वारा प्रस्तुत करना चाहिए। कक्षा दूसरे के विद्यार्थियों को एक शिक्षक जोड़ सिखा रहा है, निम्नलिखित में से कौन सी युक्ति का अनुसरण सर्वाधिक उपयुक्त है? तो हमारा ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर सी, योग को मतलब योग मतलब जोड़ को सर्वाधिक प्रश्नों द्वारा प्रस्तुत करना चाहिए। हमारा अगला क्वेश्चन है, गणित में त्रुटियों की एक महत्वपूर्ण भूमिका है, यह कथन गलत है क्योंकि गणित में त्रुटियों का कोई स्थान नहीं है। गलत है क्योंकि त्रुटियाँ लापरवाही दर्शाती हैं। सही है क्योंकि यह बोध कराती हैं कि बच्चे गणित के अवधारणाओं के किस प्रकार रचना करें। और चौथा है सही है क्योंकि विद्यार्थियों को उनके प्राप्त अंकों के बारे में फीडबैक देती है। बताना इन चारों में से कौन सा सही है। तो हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, सही है क्योंकि यह बोध कराती हैं कि बच्चे गणित की अवधारणाओं के किस प्रकार रचना करें। क्या क्वेश्चन था? गणित में त्रुटियों की एक महत्वपूर्ण भूमिका है, यह कथन क्या है? यह कथन सही है क्योंकि यह बोध कराती है कि बच्चे गणित की अवधारणाओं से किस प्रकार रचना करें। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। गणितीय संचरण उल्लेख करता है गणितीय विचारों को समाहित और संगठित करने की क्षमता, समस्याओं को सुलझाने की क्षमता, गणित प्रश्नोत्तरी में भाग लेने का कौशल और गणित के कक्षा कक्ष में बोलने की क्षमता। तो हमारा सही आंसर क्या होगा? हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, गणितीय विचारों को समाहित और संगठित करने की क्षमता। गणितीय संचरण का उल्लेख क्या करता है? यह करता है कि गणितीय विचारों को समाहित और संगठित करने की क्षमता। हमारा अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पाठ्य चर्चा रूपरेखा एनसीएफ 2005 के अनुसार प्राथमिक विद्यालय में गणित पढ़ाने का मुख्य उद्देश्य निम्नलिखित में कौन सा नहीं है? मतलब कौन सा इसमें नहीं है, गलत वाला बताना है। बच्चों की सोच विका विचार प्रक्रिया को गणितीय रूप देना। दूसरा है बच्चों के संदर्भ में गणित का वर्णन करना, समस्या समाधान के कौशल को बढ़ाना और चौथा है गणित के उच्चतर पढ़ाई की तैयारी करना। तो एनसीएफ 2005 के अनुसार प्राथमिक विद्यालय में गणित पढ़ाने का मुख्य उद्देश्य निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है? तो हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, बच्चों की सोच विचार प्रक्रिया को गणित रूप देना। हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, पाठ राष्ट्रीय पाठ्य चर्चा रूपरेखा एनसीएफ 2005 के अनुसार प्राथमिक विद्यालय में गणित का पढ़ाने का मुख्य उद्देश्य कौन सा नहीं है? तो यह वाला नहीं है कि बच्चों की सोच विचार प्रक्रिया को गणितीय रूप देना। हमारा अगला क्वेश्चन है, प्राथमिक स्तर पर गणित के पहले मदद करती हैं कक्षा के प्रतिभा संपन्न विद्यार्थियों को पहचानने में, विद्यार्थियों को मनोरंजन प्रदान करने में, समस्या सुलझाने के कौशल को परखने में या समस्या सुलझाने के कौशलों को प्रोत्साहित करने में। तो हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, समस्या सुलझाने के कौशलों को प्रोत्साहित करने में। प्राथमिक स्तर पर गणित के पहले क्या मदद करती हैं? तो वह मदद करती हैं कि पहले समस्या सुलझाने के कौशलों को प्रोत्साहित करने में। हमारा अगला क्वेश्चन है, भाषा में सतत और व्यापक मूल्यांकन का उद्देश्य है केवल बच्चों की कमियां जानना, केवल यह जानने के बच्चों में ने कितना सीखा, दूसरा है बच्चों को उत्तीर्ण अनुत्तीर्ण श्रेणी में रखना, और चौथा है बच्चों द्वारा भाषा सीखने की प्रक्रिया को जानना और समझना। तो हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, बच्चे द्वारा भाषा सीखने की प्रक्रिया को जानना और समझना। भाषा में सतत और व्यापक मूल्यांकन का क्या उद्देश्य है? तो भाषा में सतत और व्यापक मूल्यांकन का यह उद्देश्य है कि पहले बच्चों द्वारा भाषा सीखने की प्रक्रिया को जानना और उनको समझना। हमारा अगला क्वेश्चन है, सतत मूल्यांकन का एक निहितार्थ है बच्चों के भाषा प्रयोग का निरंतर अवलोकन करना, बच्चों के परीक्षा संबंधी भय को समाप्त करना, प्रतिदिन परीक्षा लेना या हर महीने परीक्षा लेना। तो हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, बच्चों के भाषा प्रयोग का निरंतर क्या करना, अवलोकन करना। सतत मूल्यांकन का एक निहितार्थ क्या है? क्या प्रतिदिन परीक्षा लेना है? नहीं। हर महीने परीक्षा? नहीं। बच्चों के परीक्षा संबंधी भय को समाप्त करना? नहीं। उसमें क्या करना? उसमें बच्चों के भाषा प्रयोग को निरंतर अवलोकन करते रहना। आज का आखिरी क्वेश्चन, आकलन। आकलन क्या है? मूलतः शिक्षक केंद्रित होता है। आकलन शिक्षक केंद्रित होता है, केवल यह बताता है कि बच्चे ने क्या नहीं सीखा। भाषा सीखने सिखाने की प्रक्रिया का अभिन्न अंग है और आखिरी है पाठ समाप्ति पर ही किया जाता है। हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, भाषा सीखने सिखाने की प्रक्रिया का अभिन्न अंग है। आकलन क्या है? शिक्ष-, मूलतः शिक्षक केंद्रित होता है? नहीं। पाठ समाप्ति पर ही किया जाता है? नहीं। आकलन पाठ समाप्ति पर किया जाता है? नहीं। केवल यह बताता है कि बच्चों ने क्या सीखा? नहीं। हमारा ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर सी, भाषा सिखाने सीखने सिखाने की प्रक्रिया का अभिन्न अंग क्या है? आकलन करना। मैंने आपको गणित pedagogy के आज पंद्रह एम सी क्यूज कराए हैं और आपको कमेंट करके नीचे बताना है कि आपके पंद्रह में से कितने नंबर आए। और मैंने जो आपको हिंदी के वीडियो बनाए हैं उन्हें भी कमेंट करके बताएं। मैं आपको कल हिंदी के जो संधि बताई थी मैंने शॉर्ट ट्रिक से, उसके कल एम सी क्यूज लेके आ रहा हूँ पचास, ठीक है। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा इसमें लाइक कमेंट और शेयर करें और आप जो कमेंट करते हैं उन सभी को धन्यवाद। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
देखो।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका लेयर थ्री एजुकेशन में। और आज ये गणित शिक्षण का क्लास एट्थ है। सात वीडियो मैंने पहले अपलोड कर चुके हैं, वो आप प्लेलिस्ट में जाके देख ले। ये आज की क्लास आठवीं है। बढ़ते हैं अपने पहले क्वेश्चन की ओर। हमारा पहला क्वेश्चन है, किसका कथन है गणित वह विज्ञान है जिसमें आवश्यक निष्कर्ष निकाले जाते हैं? हमारे सामने चार ऑप्शन है, एस्ट्रोलॉजी, ब्लूम, बेंजामिन पियर्स या सिम्पसन। तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों बेंजामिन पियर्स। बेंजामिन पियर्स ने कहा था कि गणित वह विज्ञान है जिसमें आवश्यक निष्कर्ष निकाले जाते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, गणित के अधिकांश प्रयत्नों को जटिल माने जाने का क्या कारण है? अमूर्त, अन्वेषी, विशेष या अस्थायी? तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों अमूर्त। गणित के अधिकांश प्रयत्नों को जटिल माने जाने का कारण है अमूर्त। हमारा अगला क्वेश्चन है, गणित सभ्यता एवं संस्कृति का दर्पण है, किस गणितज्ञ ने कहा था? हर्बर्ट ने, हांगबेन ने, पेस्टोलॉजी ने या लेबनीज ने? तो हमारा सही आंसर होगा हांगबेन ने। गणित सभ्यता एवं संस्कृति का दर्पण है, यह कहा था हांगबेन ने। हमारा अगला क्वेश्चन है, गणित का सबसे अधिकांश सहसंबंध किस विषय से होता है? कला से, नृत्य से, विज्ञान से या भाषा से? तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों विज्ञान से। गणित का सबसे अधिक सहसंबंध होता है विज्ञान से। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। गणित के नियम और निष्कर्ष होते हैं वस्तुनिष्ठ में, काल्पनिक, दोनों या सार्वभौमिक? तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों दोनों। गणित के नियम और निष्कर्ष होते हैं वस्तुनिष्ठ और सार्वभौमिक, सॉरी, गणित के नियम निष्कर्ष होते हैं वस्तुनिष्ठ और काल्पनिक, ये दोनों गणित के नियम और निष्कर्ष होते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, गणित की विभिन्न शाखाओं को एक दूसरे के साथ संबंध क्या कहलाता है? एक सहसंबंध, प्रासंगिक, व्यवस्थित या कोई नहीं? तो हमारा सही आंसर होगा इनमें से कोई नहीं। गणित की विभिन्न शाखाओं को एक दूसरे के साथ संबंध क्या कहलाता है? एक एक सहसंबंध नहीं, प्रासंगिक भी नहीं कहलाता, व्यवस्थित भी नहीं, मतलब इनमें से कोई नहीं। ये क्वेश्चन सारे पुराने पेपर से लिए गए हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक, कमेंट और शेयर अवश्य करें। अगला क्वेश्चन है, रेखा गणित एवं तर्कशास्त्र में कौन सा संबंध स्थापित हो सकता है? निकटता का, यथार्थ का, कल्पना का या इनमें से कोई नहीं? तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों निकटता का। गणित, एक मिनट, रेखा गणित एवं तर्क शास्त्रों में कौन सा संबंध स्थापित हो सकता है? तो वो हो सकता है निकटता का। आपको गणित परिभाषाओं की सारी परिभाषाएं पढ़ के जाना है, इसमें से आपकी एक परिभाषा जरूर आएगी। हमारा अगला क्वेश्चन है, किसका कथन है कि संगीत मानव के अवचेतन मन का अंक गणितीय संख्याओं से संबंधित एक आधुनिक गुप्त व्यायाम है? ब्लूम, लेबनिज, सिम्पसन या हर्बर्ट? तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों लेबनिज। लेबनिज ने कहा था कि संगीत मानव के अवचेतन मन का अंक गणित संख्याओं से संबंधित एक आधुनिक गुप्त व्यायाम है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। जैन साहित्य के किन कृतियों में गणित संबंधी ज्ञान की प्राप्ति होती है? सूर्य प्रज्ञप्ति, चंद्र प्रज्ञप्ति, दोनों या इनमें से कोई नहीं? तो हमारा राइट आंसर होगा ये दोनों। जैन साहित्य की किन प्रवृत्तियों में गणित संबंधी ज्ञान की प्राप्ति होती है? तो एक सूर्य प्रज्ञप्ति और चंद्र प्रज्ञप्ति, इन दोनों में जैन साहित्य की कृतियों में गणित संबंधी की ज्ञान की प्राप्ति होती है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है कि ब्रह्मगुप्त ने गणित की कितनी क्रियाओं पर प्रकाश डाला है? पंद्रह, बीस, पच्चीस और तीस। तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों बीस। ब्रह्मगुप्त ने गणित की बीस क्रियाओं पर प्रकाश डाला है। ये अगला क्वेश्चन बहुत ही मोस्ट क्वेश्चन है कि नरसिंह बाबू देव शास्त्री ने अपनी पुस्तकों में किस विषय को स्थान दिया? रेखा गणित, सायनवाद, अंक गणिति या ये सभी? तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों यह सभी। नरसिंह बाबू देव शास्त्री ने अपनी पुस्तकों में रेखा गणित, सायनवाद, अंक गणित इन सभी विषय को स्थान दिया है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, कक्षा दूसरी के विद्यार्थियों को एक शिक्षक योग मतलब जोड़ सिखा रहा है, निम्नलिखित में से कौन सी युक्ति का अनुकरण सर्वाधिक उपयुक्त है? कक्षा दूसरी में शाब्दिक प्रश्नों को न कराया जाए। दूसरा ऑप्शन है शाब्दिक प्रश्नों का प्रयोग केवल मूल्यांकन हेतु किया जाना चाहिए। तीसरा ऑप्शन योग मतलब जोड़ को शाब्दिक प्रश्नों द्वारा प्रस्तुत करना चाहिए। और तीसरा चौथा ऑप्शन है शाब्दिक प्रश्नों को अध्याय के अंत में कराया जाना चाहिए। तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, योग मतलब जोड़ को शाब्दिक प्रश्नों द्वारा प्रस्तुत करना चाहिए। कक्षा दूसरे के विद्यार्थियों को एक शिक्षक योग मतलब जोड़ सिखा रहा है, वह निम्नलिखित में से कौन सी युक्ति का अनुकरण कर रहा है? तो वह जोड़ को शाब्दिक प्रश्नों द्वारा प्रस्तुत करना चाहिए, इसका उपयोग कर रहा है। हमारा अगला क्वेश्चन है, एक शिक्षिका शिक्षार्थियों से पत्तियों को एकत्र करने और समितियां पैटर्न के पहचान करने के लिए कहती हैं, यह कार्य शिक्षिका के प्रयास को दर्शाता है।
हमारे सामने चार ऑप्शन है, अंतरा विषयक उपागम संबंधी, गणित संप्रेक्षण में सुधार करने संबंधी बातें, तीसरा है वास्तविक जीवन को गणितीय अवधारणाओं के साथ जोड़ने संबंधित, और चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों वास्तविक जीवन को गणितीय अवधारणाओं के साथ जोड़ने संबंधित। मतलब एक शिक्षिका शिक्षार्थियों से पत्तियों को एकत्र करने और समितियों का पैटर्न की पहचान करने के लिए कहती है। यह कार्य शिक्षिका के प्रयास को यह दर्शाता है कि वो वास्तविक जीवन को गणितीय अवधारणाओं के साथ जोड़ने का कार्य कर रही हैं। आज का बहुत ही आईएमपी और लास्ट क्वेश्चन है कि बीज गणित शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? ग्रीक, अरबी, हिंदी और संस्कृत। तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों, हमारा सही आंसर होगा दोस्तों अरबी। बीज गणित शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? तो बीज गणित शब्द की उत्पत्ति अरबी भाषा से हुई है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका लेयर थ्री एजुकेशन में। और मैंने पहले आठ वीडियो बना चुका हूँ। अगर किसने पुराने वीडियो नहीं देखे हैं तो वो एक बार जाके वहाँ विजिट कर ले। बढ़ते हैं अपने अगला अगला पार्ट है आज की क्लास है नौवीं। उसमें मैंने 115 क्वेश्चन करा चुका हूँ गणित pedagogy के। आज 116वें नंबर का क्वेश्चन है। हमारा पहला क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा कि श्रीधर गणित के किस उप विषय के आचार्य थे? रेखा गणित, बीज गणित, अंक गणित या त्रिकोणमिति। तो हमारा सही आंसर होगा बीज गणित। श्रीधर गणित की किस उप विषय के आचार्य थे? तो वह थे बीज गणित के। हमारा अगला क्वेश्चन है, विभिन्न वस्तुओं को उन्हीं का नाम देना ही गणित है, किसने कहा था? हेनरी पायंकर, कांट, ब्रथलाट या रसेल। तो हमारा सही आंसर होगा option number A, Henri Poincare. Henri Poincare ने कहा था कि विभिन्न वस्तुओं को उन्हीं का नाम देना ही गणित है, यह कहा था हेनरी पायंकर ने। हमारा अगला क्वेश्चन, ब्रथलाट ने गणित विषय को किस प्रकार का आवश्यक उपकरण माना है? विज्ञान, भौतिक, प्राकृतिक या काल्पनिक। तो हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, भौतिक। ब्रथलाट ने गणित विषय को भौतिक, एक भौतिक प्रकार का आवश्यक उपकरण माना है। यह सारे क्वेश्चन मैंने पुराने पेपर से लिए गए हैं, यह सारे आईएमपी क्वेश्चन हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। हमारा अगला क्वेश्चन है, गणित में ज्ञान किस प्रकार निहित है? स्पष्ट, तार्किक, क्रमबद्ध या यह सभी। तो हमारा आंसर होगा यह सभी। गणित में ज्ञान किस प्रकार निहित है? तो स्पष्ट, तार्किक और क्रमबद्ध, यह सभी इसके अंतर्गत आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन बहुत ही आईएमपी है, अंक गणित का संबंध है रेखाओं से, जोड़ वर्गमूल से, ए व बी दोनों से, या इनमें से कोई नहीं। तो हमारा आंसर होगा जोड़ व वर्गमूल से। अंक गणित का संबंध कैसे है? जोड़ से और वर्गमूल से। हमारा अगला क्वेश्चन है, गणित शिक्षण उपयोगी होता है सामाजिक विकास में, भौतिक सभ्यता में, बौद्धिक विकास में या उपयुक्त सभी। तो हमारा आंसर होगा उपयुक्त सभी। गणित शिक्षण सामाजिक विकास में भी उपयोगी होता है, भौतिक सभ्यता में भी उपयोगी होता है, बौद्धिक विकास में भी उपयोगी होता है। मतलब तीनों सही है। गणित शिक्षण सभी में उपयुक्त होता है। हमारा अगला क्वेश्चन है, गणितीय संचारण उल्लेख करता है गणित विचारों को समाहित और संगठित करने की क्षमता, समस्याओं को सुलझाने की क्षमता, गणित प्रश्नोत्तरी में भाग लेने का कौशल और चौथा है गणित के कक्षा कक्ष में बोलने की क्षमता। तो हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, गणित विचारों को समाहित और संग्रहित करने की क्षमता है। गणित संचरण का उल्लेख क्या करता है? तो गणित विचारों को समाहित और संगठित करने की क्षमता है। हमारा अगला क्वेश्चन है, गणित सभ्यता और संस्कृति का दर्पण है, किसने कहा था? बेकन, हांगबेग, लाक या डटन। तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों हांगबेग। हांगबेंग ने कहा था कि गणित सभ्यता और संस्कृति का दर्पण है। हमारा अगला क्वेश्चन है, गणित विज्ञान है स्थान का, शिक्षा का, घटनाओं का या मानव जीवन का। तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों घटनाओं का। गणित विज्ञान है कई का, घटनाओं का। हमारा अगला क्वेश्चन आपको स्क्रीन पे देख रहा होगा, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है कि दो या उससे अधिक दो विमानों वाली वस्तुओं के मापों की तुलना करने के लिए निम्न में से कौन सा एक सर्वाधिक उपयुक्त है? अप्रमाणिक इकाइयों का प्रयोग करना, आकलन, प्रक्षेपण या इनमें से कोई नहीं। तो हमारा सही आंसर होगा सी, प्रेक्षण। ये यहाँ प्रेक्षण यानी है, ये प्रेक्षण है, ये गलत टाइप हो गया थोड़ा, प्रेक्षण है। दो या उससे अधिक दो विमानों वाली वस्तुओं के मापों की तुलना करने के लिए कौन सा एक सर्वाधिक उपयुक्त है? तो वह है प्रेक्षण, प्रेक्षण। हमारा अगला क्वेश्चन है, प्राथमिक स्तर पर गणित की पहेलियाँ मदद करती हैं कक्षा के प्रतिभा संपन्न विद्यार्थियों को पहचानने में, विद्यार्थियों को मनोरंजन प्रदान करने में, समस्या सुलझाने के कौशल को परखने में, और चौथा है समस्या सुलझाने की घोषणा को प्रोत्साहित करके राष्ट्रीयता देना। तो हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, समस्या सुलझाने में घोषणा को प्रोत्साहित करने में।
हमारा अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पाठ्य चर्चा रूपरेखा एन सी एफ वर्ष 2005 के अनुसार प्राथमिक विद्यालयों में गणित पढ़ाने का मुख्य उद्देश्य निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है? मतलब राष्ट्रीय पाठ्य चर्चा 2005 के अनुसार प्राथमिक विद्यालयों में गणित पढ़ाने का मुख्य उद्देश्य इनमें से कोई नहीं है। चार ऑप्शन कौन कौन से हैं? बच्चों की सोच विचार प्रक्रिया को गणितीय रूप देना, दूसरा ऑप्शन है बच्चों के संदर्भ में गणित का वर्णन करना, तीसरा ऑप्शन है समस्या समाधान के कौशलों को बढ़ाना और चौथा ऑप्शन है गणित में उच्चतर पढ़ाई की तैयारी कराना। हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, बच्चों की सोच विचार प्रक्रिया को गणितीय रूप देना। राष्ट्रीय पाठ्य चर्चा रूपरेखा वर्ष 2005 के अनुसार प्राथमिक विद्यालय में गणित पढ़ाने का मुख्य उद्देश्य कौन सा नहीं है? तो ये वाला नहीं है कि बच्चों की सोच विचार प्रक्रिया को गणित रूप देना। हमारा अगला क्वेश्चन है, प्राथमिक स्तर पर गणित की पाठ्य पुस्तकों की सबसे अधिक महत्व विशेषता निम्नलिखित में से कौन सी है? संकल्पनाओं का उच्चतर कक्षाओं में संबंध जोड़ा जाना चाहिए, संकल्पनाओं को जटिल से सरल रूप में प्रदर्शित किया जाना चाहिए, संकल्पनाओं को पूर्णतः श्रेणीबद्ध में प्रस्तुत किया जाना चाहिए और चौथा है संकल्पनाओं को मूर्त से अमूर्त रूप में प्रस्तुत किया जाना चाहिए। तो हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, संकल्पनाओं को मूर्त से अमूर्त रूप से प्रस्तुत किया जाना चाहिए। प्राथमिक स्तर पर गणित की पाठ्य पुस्तकों के सबसे महत्वपूर्ण विशेषता कौन सी है? तो वह है संकल्पनाओं को मूर्त से अमूर्त रूप से प्रस्तुत किया जाना चाहिए। हमारा अगला क्वेश्चन है, ज्यामिति समझ को विकसित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा श्रेणी क्रम सही है? मानसिक चित्रण, औपचारिक निगमन, विश्लेषण या अनौपचारिक निगमन। दूसरा है मानसिक चित्रण, विश्लेषण, अनौपचारिक निगमन या औपचारिक निगमन। चौथा है औपचारिक निगमन, अनौपचारिक निगमन, मानसिक चित्रण या विश्लेषण। और चौथा है मानसिक चित्रण, विश्लेषण, औपचारिक निगमन या अनौपचारिक निगमन। तो हमारा आंसर होगा मानसिक चित्रण, विश्लेषण, औपचारिक निगमन और अनौपचारिक निगमन। यह इसका सही क्रम है। पहले आएगा मानसिक चित्रण, फिर आएगा विश्लेषण, फिर आएगा औपचारिक निगमन और उसके बाद आएगा अनौपचारिक निगमन। प्राथमिक स्तर पर आज का आखिरी क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? संख्या नौ के बाद शून्य का परिचय देना चाहिए, यहाँ आएगा शून्य। दूसरा है, स्थायी मान सिखाते समय शून्य का परिचय दिया जाना चाहिए। तीसरा है, पढ़ाई जाने वाली प्रथम संख्या शून्य होनी चाहिए। और चौथा है, बच्चों में संख्या का ज्ञान विकसित होने के बाद शून्य का परिचय दिया जाना चाहिए। तो हमारा आंसर होगा बच्चों में संख्या का ज्ञान विकसित होने के बाद शून्य का परिचय देना चाहिए। क्वेश्चन था कि निम्नलिखित में से कौन सा सही है, तो यह सही है कि पहले बच्चों में संख्या का ज्ञान विकसित होना के बाद उन्हें सुनने का परिचय देना चाहिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका लेयर थ्री एजुकेशन में और आज हम पढ़ेंगे गणित pedagogy के कुछ आईएमपी बीस क्वेश्चन। हमारा पहला क्वेश्चन है, संश्लेषण विधि के संदर्भ में कौन सा तथ्य गलत है? यह एक वैज्ञानिक विधि है, यह रटने की विधि है, विश्लेषण से पहले प्रयुक्त होती है या इसमें समय व शक्ति दोनों कम लगते हैं। तो हमारा सही आंसर होगा विश्लेषण से पहले प्रयुक्त होते हैं। संश्लेषण विधि के संदर्भ में कौन सा तथ्य गलत है? तो यह वाला तथ्य गलत है कि यह विश्लेषण से पहले प्रयुक्त होती है। यह सही है, यह एक वैज्ञानिक विधि है, यह रटने की विधि है, इसमें समय और शक्ति दोनों कम लगते हैं, पर ये इसमें गलत है कि यह विश्लेषण से पहले प्रयुक्त होती है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी विधि तर्क प्रधान विधि है? विश्लेषण विधि, संश्लेषण विधि, व्याख्यान विधि या खोज विधि? तो हमारा सही आंसर होगा विश्लेषण विधि। कौन सी विधि तर्क प्रधान है? तो विश्लेषण विधि तर्क प्रधान है। हमारा अगला क्वेश्चन है, बालकों को कम से कम बताना चाहिए एवं उन्हें अधिक से अधिक सोच, स्वयं सोच निकालने के लिए प्रेरित करना चाहिए, यह सिद्धांत लागू होता है निगमन विधि में, ह्यूरिस्ट विधि में, आगमन विधि में या प्रोजेक्ट विधि में। तो हमारा सही आंसर होगा ह्यूरिस्ट विधि में। बालकों को कम से कम बताना चाहिए एवं उन्हें अधिक से अधिक स्वयं को सोचना चाहिए, ये प्रेरित करता है ह्यूरिस्ट विधि द्वारा। हमारा अगला क्वेश्चन है, वैज्ञानिक विधि पर आधारित उपयुक्त विधि है योजना विधि, निगमन विधि, अधिगम अनुभव कितने प्रभावशाली रहे या उपयुक्त सभी। तो हमारा सही आंसर होगा उपयुक्त सभी। वैज्ञानिक विधि पर आधारित उपयुक्त विधि कौन सी? योजना विधि भी है, निगमन विधि भी है, अधिगम अनुभव कितने प्रभावशाली ये भी है, मतलब सारे इसी में आते हैं वैज्ञानिक विधि के अंतर्गत। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नांकित में से कौन सा सिद्धांत प्रायोजना विधि का नहीं है? क्रियाशीलता, वास्तविकता, मूल्यांकन या उपयोगिता। तो हमारा सही आंसर होगा मूल्यांकनता। कौन सा सिद्धांत प्रायोजन विधि का नहीं है? तो ये है मूल्यांकन। मूल्यांकन प्रायोजन विधि का नहीं है। क्रियाशीलता है, वास्तविकता है, उपयोगिता है, पर यह मूल्यांकन का सिद्धांत प्रयोजन विधि का नहीं है।
चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। गणित विषय में छात्र की रुचि पैदा करने के लिए प्रभावी तरीका होगा, कौन सा होगा? हमारे सामने चार ऑप्शन है। कमजोर छात्रों के लिए अतिरिक्त कक्षाओं की व्यवस्था करना, खेल विधि में शिक्षण, विद्यालय में अधिक पुस्तकें खरीदना, समय विभाग चक्र में गणित विषय को अधिक कालांश देना। गणित विषय में छात्र की रुचि पैदा करने के लिए प्रभावशाली तरीका है खेल विधि में शिक्षण। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। हमारा अगला क्वेश्चन है, जिस विधि से पहले उदाहरण बाद में नियम बताए जाते हैं वह है आगमन विधि, निगमन विधि, समस्या समाधान विधि या ह्यूरिस्ट विधि। हमारा सही आंसर होगा आगमन विधि। जिस विधि से पहले उदाहरण बाद में नियम बताएं वह कौन सी विधि है? तो वह विधि है आगमन विधि। हमारा अगला क्वेश्चन है, उच्च प्राथमिक स्तर पर गणित के लिखित कार्य में अधिकांश त्रुटियां संबंध रखती हैं एक नियम से, दशमलव भिन्न से, मूलभूत क्रियाओं से या उपयुक्त सभी से। तो हमारा सही आंसर होगा मूलभूत क्रियाओं से। उच्च प्राथमिक स्तर पर गणित के लिए लिखित कार्य में अधिकांश त्रुटियां संबंध रखती हैं मूलभूत क्रियाओं से। हमारा अगला क्वेश्चन है, दैनिक पाठ्य योजनाओं के निर्माण में सम्मिलित होता है विषय वस्तु का चयन, शिक्षण उद्देश्य का निर्धारण, शिक्षण विधियों का निर्माण या उपयुक्त सभी। तो हमारा सही आंसर होगा उपयुक्त सभी। दैनिक पाठ्य योजना के निर्माण में सम्मिलित होते हैं विषय वस्तु का चयन होता है, शिक्षण उद्देश्य का निर्धारण होता है, शिक्षण विधियों का निर्माण होता है, मतलब ये सारे दैनिक पाठ्य योजना के निर्माण में सम्मिलित होते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, रेखा गणितीय आकृतियों के शिक्षण में सर्वप्रथम प्राप्त उद्देश्य होते हैं कौशलात्मक, ज्ञानात्मक, अवबोधात्मक या अनुप्रयोगात्मक। तो हमारा सही आंसर होगा कौशलात्मक। रेखा गणितीय आकृतियों के शिक्षण में सर्वप्रथम प्राप्त उद्देश्य होता है कौशलात्मक। बहुत ही आईएमपी क्वेश्चन है, वह विधि जो देखो सुनो समझो पर आधारित है, कौन सी विधि है? प्रयोगशाला विधि, प्रदर्शन विधि, विश्लेषणात्मक विधि या संश्लेषणात्मक विधि। तो हमारा सही आंसर होगा प्रदर्शन विधि। वह विधि जो देखो सुनो समझो पर आधारित होती है वह विधि होती है प्रदर्शन विधि। ये सारे क्वेश्चन गणित pedagogy से हैं, तो आपके सारी। हमारा अगला क्वेश्चन है, क्रियात्मक पक्ष के शिक्षण उद्देश्यों का श्रेय किसे जाता है? मसीहा, क्रेथवाल, स्मिथसन या ब्लूम। क्रियात्मक पक्ष के शिक्षण उद्देश्यों का श्रेय जाता है सिम्पसन। सिम्पसन को जाता है क्रियात्मक पक्ष के शिक्षण का उद्देश्य। सिम्पसन को जाता है क्रियात्मक पक्ष के शिक्षण उद्देश्य। हमारा अगला क्वेश्चन है, ज्ञानात्मक पक्ष के उद्देश्यों में सर्वाधिक योगदान किसने दिया? क्रेथवाल, ब्लूम, स्किनर, सिम्पसन। तो हमारा सही आंसर होगा ब्लूम। ज्ञानात्मक पक्ष के उद्देश्यों में सर्वाधिक योगदान दिया था ब्लूम ने।
हमारा अगला क्वेश्चन है, गणित शिक्षण में पाठ्य पुस्तक का उपयोग निम्नलिखित कारण से किया जाता है। प्रायोगिक कार्य हेतु, प्रस्तावना हेतु, उदाहरण एवं चित्र हेतु या उपयुक्त सभी। तो हमारा आंसर होता है उपयुक्त सभी। गणित शिक्षण में पाठ्य पुस्तक का उपयोग किया जाता है प्रायोगिक कार्य हेतु, प्रस्तावना हेतु, उदाहरण एवं चित्र हेतु, मतलब सभी कार्यों के लिए गणित शिक्षण में पाठ्य पुस्तक का उपयोग किया जाता है। हमारा अगला क्वेश्चन है, ब्लूम, केथरवाल तथा मसियाओं ने मिलकर, ब्लूम, करथवाल तथा मसियाओं से मिलकर किस शैक्षणिक उद्देश्य पर सर्वाधिक कार्य किया गया? ज्ञानात्मक, क्रियात्मक, भावात्मक या चरित्रात्मक? तो हमारा सही आंसर होगा भावात्मक। ब्लूम, करथवाल तथा मसियाओं ने मिलकर भावात्मक शिक्षण उद्देश्य पर सर्वाधिक कार्य किया है। हमारा अगला क्वेश्चन है, टेक्सोनोमी शब्द का अर्थ हो सकता है वर्गीकरण, संगत व तर्कयुक्त, क्रमिक विस्तार प्रक्रिया या क्रमबद्ध चढ़ाव क्रम। तो हमारा सही आंसर होगा क्रमबद्ध चढ़ाव क्रम। टेक्सोनोमी शब्द का अर्थ होता है क्रमबद्ध चढ़ाव क्रम से। हमारा अगला क्वेश्चन है, सबसे उच्च उद्देश्य किसने माना है? ज्ञानात्मक, मतलब ज्ञानात्मक पक्ष में सबसे उच्च उद्देश्य किसने माना है? ज्ञान, मूल्यांकन, विश्लेषण या संश्लेषण। तो हमारा सही आंसर होगा मूल्यांकन। सबसे उच्च स्तर ज्ञानात्मक पक्ष में माना है मूल्यांकन ने। हमारा अगला क्वेश्चन है, बालक में आदत का विकास होना किस पक्ष का अंश है? क्रियात्मक, ज्ञानात्मक, संवेगात्मक या ये तीनों। तो हमारा सही आंसर होगा क्रियात्मक। बालक में आदत का विकास होना किस पक्ष का अंश है? तो वो है क्रियात्मक पक्ष का अंश है। हमारा अगला क्वेश्चन है, बालक में स्वाभाविकरण की क्रिया किस पक्ष से जुड़ी हो सकती है? ज्ञानात्मक क्रिया से, संवेगात्मक क्रिया से, प्रत्यक्षीकरण से या क्रियात्मकता से। तो हमारा सही आंसर होगा संवेगात्मक क्रिया से। बालक में स्वाभाविकरण की क्रिया किस पक्ष से जुड़ी हो सकती है? तो वो हो सकती है संवेगात्मक क्रिया से। हमारा अगला क्वेश्चन है, ब्लूम ने किस आधार पर अधिगम के लिए उद्देश्य निर्धारित किए? वातावरण के, व्यवहार परिवर्तन के, विषय वस्तु के या बौद्धिक पक्ष के। तो हमारा सही आंसर होगा व्यवहार परिवर्तन से। ब्लूम ने किस आधार पर अधिगम के लिए उद्देश्य निर्धारित किए हैं? तो वह करे हैं व्यवहार परिवर्तन के। मैं आपको तीन चार I am P परिभाषा बता देता हूँ। मैं आपसे पूछता हूँ कि ज़्यादा गणित जानने की अपेक्षा कैसे गणितीकरण किया जाए यह अधिक उपयोगी है, यह किसने कहा था? एन सी एफ 2005 के अनुसार, जॉर्ज पोल के अनुसार, डेविड व्हीलर या रसेल केयर के अनुसार। तो ये कहा था डेविड व्हीलर ने कि ज़्यादा गणित जानने की अपेक्षा कैसे गणितीकरण किया जाए यह अधिक उपयोगी है, यह कहा था David David Wheeler Wheeler David Wheeler ने कहा था कि ज़्यादा गणित जानने की अपेक्षा कैसे गणितीकरण किया जाए, यह कहा था डेविड व्हीलर ने। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्न में से गणित शिक्षण का मुख्य उद्देश्य है। हमारे सामने चार ऑप्शन है, सटीक अभिव्यक्ति, सुस्पष्ट भाषा प्रयोग, ए एवं बी दोनों या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो हमारा आंसर होगा सटीक अभिव्यक्ति एवं सुस्पष्ट भाषा प्रयोग, ए और बी दोनों। गणित शिक्षण का मुख्य उद्देश्य होता है सटीक अभिव्यक्ति और सुस्पष्ट भाषा का प्रयोग करना। मैं आपको वन लाइनर फैक्ट बता देता हूँ कि रेखा गणित शिक्षण की सबसे उपयुक्त विधि है। तो रेखा गणित शिक्षण की सबसे उपयुक्त विधि है आगमन विधि। हमारा अगला क्वेश्चन है, दस गीतिका गणित ग्रंथ के लेखक कौन है? तो दस गीतिका गणित ग्रंथ के लेखक हैं आर्यभट्ट। अब अगला क्वेश्चन बता देता हूँ कि गणित विषय की पाठ्य पुस्तक किस विधि पर आधारित होकर लिखी जाती है? तो गणित विषय की पाठ्य पुस्तक संश्लेषण विधि पर आधारित होकर लिखी जाती है। हमारा अगला क्वेश्चन है कि रेखा गणित को किसने व्यवस्थित रूप प्रदान किया? तो रेखा गणित को ब्रह्मगुप्त ने व्यवस्थित रूप प्रदान किया। हमारा अगला क्वेश्चन है कि प्राथमिक कक्षाओं में गिनती सिखाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो प्राथमिक कक्षाओं में गिनती सिखाने के लिए अबेकस का प्रयोग किया जाता है। हमारा एक और क्वेश्चन है, मोस्ट परिभाषा बता देता हूँ कि गणित शिक्षण का वास्तविक उद्देश्य ज्ञान प्राप्त करना नहीं वरना शक्ति प्रदान करना है। यह किसने कहा था? तो यह कहा था डटन ने। एक और है कि स्कूली शिक्षा में गणित का मुख्य लक्ष्य क्या होता है? तो स्कूली शिक्षा में गणित का मुख्य लक्ष्य होता है बच्चों के विचार प्रक्रिया का गणितीय करना। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका लेयर थ्री एजुकेशन में और आज हम पढ़ेंगे गणित pedagogy के कुछ क्वेश्चन। तो चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन की ओर। हमारा पहला क्वेश्चन है, सतत एवं समग्र मूल्यांकन का विचार सर्वप्रथम किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था? हमारे सामने चार ऑप्शन है, डॉक्टर ब्लूम, स्क्रीवेन, रास या जी एम ब्लेयर। तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों स्क्रीवेन। सतत एवं समग्र मूल्यांकन का विचार सर्वप्रथम स्क्रीवेन द्वारा प्रस्तुत किया गया था।
हमारा अगला क्वेश्चन है, छात्रों से अनेक प्रकार की सूचना प्राप्त करने के लिए निम्न में से किसका उपयोग किया जाता है? जांच सूची का, प्रश्नवाली का, रेटिंग स्केल का या स्तर माप का? तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों प्रश्नवाली का। छात्रों से अनेक प्रकार की सूचना प्राप्त करने के लिए हम प्रश्न वाली विधि का सबसे ज़्यादा उपयोग किया जाता है। हमारा अगला क्वेश्चन है, गणित में व्यक्तिगत उपचारात्मक शिक्षण का आयोजन किया जाना चाहिए। चार ऑप्शन है, निदानात्मक परीक्षण के पहले, सामूहिक उपचारात्मक शिक्षण के पहले, सामूहिक उपचारात्मक शिक्षण के बाद या कभी नहीं। तो हमारा सही आंसर होगा सामूहिक उपचारात्मक शिक्षण के बाद। गणित में व्यक्तिगत उपचारात्मक शिक्षण का आयोजन किया जाना चाहिए सामूहिक उपचारात्मक शिक्षण के बाद। ये सारे क्वेश्चन बहुत ही आईएमपी हैं, क्योंकि ये सब सारे क्वेश्चन हमने पुराने पेपर से लिए गए हैं, जो पुराने एग्जाम में आए हुए हैं वहाँ से ये सारे क्वेश्चन लिए गए हैं। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। हमारा अगला क्वेश्चन है, उपलब्धि परीक्षा नैदानिक परीक्षण में अंतर होता है उद्देश्यों का, प्रकृति का, कठिनाई स्तर का या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों उद्देश्यों का। उपलब्धि परीक्षा नैदानिक परीक्षण में अंतर होता है उद्देश्यों का। उपलब्धि परीक्षा और नैदानिक परीक्षण में क्या अंतर होता है? तो उद्देश्यों का अंतर होता है। हमारा अगला क्वेश्चन है, बीजगणित अध्ययन में चाहिए गणनात्मक शक्ति, प्रायोगिक कार्य, तर्क शक्ति या सामाजिक कार्य। हमारा सही आंसर होगा तर्क शक्ति। बीजगणित अध्ययन में क्या चाहिए? तो बीजगणित अध्ययन में तर्क शक्ति का होना बहुत ही आवश्यक है। हमारा अगला क्वेश्चन है, वस्तुनिष्ठ प्रश्नों की विशेषता है विश्वसनीयता, व्यापकता, वैधता या उपयुक्त सभी। तो हमारा सही आंसर होगा उपयुक्त सभी। वस्तुनिष्ठ प्रश्नों की विशेषता क्या क्या होती है? विश्वसनीयता, व्यापकता, वैधता, ये सारी वस्तुनिष्ठ प्रश्नों की विशेषताएं होती हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, निगमन विधि का शिक्षण सूत्र नहीं है अज्ञात से ज्ञात, नियम से विशिष्टीकरण, सूक्ष्म से स्थूल या उदाहरण से नियम। तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों उदाहरण से नियम। निगमन विधि का शिक्षण सूत्र कौन सा नहीं है? तो उदाहरण से नियम नहीं है। अज्ञात से ज्ञात निगमन विधि का है, नियम से विशिष्टीकरण ये भी निगमन विधि का है, सूक्ष्म से स्थूल ये भी निगमन विधि का है, उदाहरण से नियम ये निगमन विधि का नहीं है। हमारा अगला क्वेश्चन है, ज्ञात से अज्ञात शिक्षण सूत्र का प्रयोग होता है आगमन विधि में, संश्लेषण विधि में, दोनों में या किसी में नहीं। तो हमारा सही आंसर होगा दोनों में। ज्ञात से अज्ञात शिक्षण सूत्र का प्रयोग आगमन विधि और संश्लेषण विधि दोनों में इसका प्रयोग होता है। हमारा अगला क्वेश्चन है, रेखा गणित शिक्षण की उच्च प्राथमिक स्तर पर शिक्षण की सर्वोत्तम विधि कौन सी है? विश्लेषण विधि, प्रदर्शन विधि, आगमन विधि या संश्लेषण विधि। तो हमारा सही आंसर होगा विश्लेषण विधि। रेखा गणित शिक्षण की उच्च प्राथमिक स्तर पर शिक्षण की सर्वोत्तम विधि है विश्लेषण विधि।
हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा असत्य कथन है? किसी एक बिंदु से गुजरने वाली दो किरणों से बनी आकृति को कोण कहते हैं, या किसी तीन रेखा खंडों से घिरी हुई बंद आकृति को त्रिभुज कहते हैं, या किसी तीन रेखाओं से घिरी आकृति को त्रिभुज कहते हैं, या आयत के आमने सामने की भुजाई की लंबाई समान होती है तो प्रत्येक कोण समकोण होता है। तो हमारा आंसर होगा किसी तीन रेखाओं से घिरी आकृति को त्रिभुज कहते हैं। ये एक असत्य कथन है। किसी एक बिंदु से गुजरने वाली दो किरणों से बनी आकृति को हम कहते हैं कोण। किसी तीन रेखा खंडों से घिरी हुई बंद आकृति को हम त्रिभुज कहते हैं। आयतन के आमने सामने भुजाओं की लंबाई समान होती है तो प्रत्येक कोण समकोण होता है। ये भी सही है। कौन सा गलत है? तो ये है कि किसी तीन रेखाओं किसी तीन रेखाओं से घिरी आकृति को त्रिभुज कहते हैं। यह अपना असत्य कथन है। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्न वस्तुओं में से कौन से समतल हैं? कागज, गिलास, गेंद या बेलन? तो हमारा सही आंसर होगा कागज। निम्न वस्तुओं में से कौन समतल है? तो कागज समतल है। गिलास, गेंद सब एक ही, पर कागज क्या है? समतल की श्रेणी में आता है। आज का आखिरी क्वेश्चन है कि गणित में सूत्रों की स्थापना हेतु उपयुक्त विधि कौन सी है? तो गणित में सूत्रों की स्थापना हेतु उपयुक्त विधि है निगमन विधि। अगर कौन सी गणित में सूत्रों की स्थापना हेतु कौन सी विधि है? निगमन विधि। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका लेयर थ्री एजुकेशन में। और आज मैं आपके लिए गणित pedagogy से संबंधित कुछ आईएमपी 20 क्वेश्चन लेकर आया हूं जो आपकी पुरानी एग्जाम से पूछे गए हैं। तो चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन की ओर। हमारा पहला क्वेश्चन दिख रहा होगा आपको, रेखा गणित हेतु निम्नांकित में से सर्वाधिक प्रमुख विधि है। हमारे सामने चार ऑप्शन है, निगमन विधि, आगमन विधि, खोज विधि या व्याख्यान विधि। तो हमारा सही आंसर होगा आगमन विधि। रेखा गणित, एक मिनट हो, तो हमारा सही आंसर होगा आगमन विधि। रेखा गणित हेतु निम्नलिखित में से सर्वाधिक प्रमुख विधि है आगमन विधि। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, दस गीतिका नामक गणितीय ग्रंथ की रचना किसने की थी? हमारे सामने चार ऑप्शन है, ब्रह्मगुप्त, बराहमिहिर, आर्यभट्ट या रामानुज। तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों आर्यभट्ट। दस गीतिका नामक गणितीय ग्रंथ की रचना की थी आर्यभट्ट ने। हमारा अगला क्वेश्चन है, ज्यामिति की समस्याओं को हल ज्ञात करने के लिए निम्नलिखित विधि का प्रयोग अध्यापक को करना चाहिए। कौन सी विधि का प्रयोग अध्यापक को करना चाहिए ज्यामिति की समस्याओं को हल करने के लिए? हमारे सामने चार ऑप्शन है, विश्लेषण विधि, आगमन विधि, व्याख्यान विधि या निगमन विधि। तो हमारा सही आंसर होगा विश्लेषण विधि। ज्याम ज्यामिति की समस्याओं को हल करने के लिए अध्यापक को विश्लेषण विधि का प्रयोग करना चाहिए।
हमारा अगला क्वेश्चन है, अपेक्षित व्यवहारगत परिवर्तन में निहित है। हमारे सामने चार ऑप्शन है, शैक्षिक उद्देश्य, प्राप्त उद्देश्य, सामान्य उद्देश्य या इनमें से कोई नहीं। तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों प्राप्त उद्देश्य। अपेक्षित व्यवहारगत परिवर्तन में क्या निहित होता है? तो प्राप्त उद्देश्य निहित होते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, शिक्षण के सामान्य उद्देश्य होते हैं दूरगामी, दूरगामी नहीं, पाठ्य योजना में प्राप्त नहीं किए जा सकते या मानव व्यवहार में नहीं झलकते। तो हमारा सही आंसर होगा दूरगामी। शिक्षण के सामान्य उद्देश्य कौन से हैं? दूरगामी होते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, प्राथमिक स्तर पर गणित का शिक्षण का महत्व है सांस्कृतिक, मानसिक, व्यवहारिक या आध्यात्मिक। तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों व्यवहारिक। प्राथमिक स्तर पर गणित का शिक्षण का महत्व होता है व्यवहारिक। प्राथमिक स्तर पर गणित शिक्षण का महत्व क्या होता है? तो प्राथमिक स्तर पर गणित शिक्षण का महत्व होता है व्यवहारिक। हमारा अगला क्वेश्चन है, गणित शिक्षण छात्रों में प्रश्न को शीघ्र एवं शुद्ध हल करने की आदत डालने की श्रेष्ठ विधि है। सिद्धांत को समझने के बाद हमें हमारे सामने चार ऑप्शन है, शुद्धता से हल करना चाहिए, निर्धारित समय विधि में प्रश्नों को हल करवाना, लिखित एवं मौखिक अभ्यास करवाना या शीघ्रता से प्रश्न हल करना। तो हमारा सही आंसर होगा, हमारा सही आंसर होगा निर्धारित समय विधि में प्रश्नों को हल करना। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, लिखित एवं मौखिक अभ्यास करवाना। ये बी वाला मैंने गलत बता दिया है, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, लिखित एवं मौखिक अभ्यास करवाना। गणित शिक्षण छात्रों में प्रश्न को शीघ्र एवं शुद्ध हल, हल करने की आदत डालने की श्रेष्ठ विधि है लिखना एवं मौखिक अभ्यास को हल करवाना। हमारा अगला क्वेश्चन है, गणित शिक्षण का वास्तविक उद्देश्य ज्ञान प्राप्त करना नहीं वरन शक्ति प्राप्त करना है। यह कथन किसका है? ड्यूअर, बेकेन, डटन या रमन? तो हमारा सही आंसर होगा डटन। गणित शिक्षा का वास्तविक उद्देश्य ज्ञान प्राप्त करना नहीं वरन शक्ति प्राप्त करना, यह कहा था हमारे डटन ने। हमारा अगला क्वेश्चन है, कुहक गणित ग्रंथ की रचना किसने की? कौन से ग्रंथ की रचना? कुहक गणित ग्रंथ की रचना किसने की? बराहमिहिर, महावीराचार्य, ब्रह्मगुप्त या श्रीधराचार्य? तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों ब्रह्मगुप्त। कुहुक गणित ग्रंथ की रचना की थी ब्रह्मगुप्त ने। हमारा अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के भिन्नमाल कस्बे में किस गणितज्ञ का संबंध है? मतलब किस गणितज्ञ का जन्म हुआ? महावीराचार्य, श्रीधराचार्य, ब्रह्मगुप्त और बराहमिहिर। तो हमारा सही आंसर होगा ब्रह्मगुप्त। राजस्थान के भिन्नमाल कस्बे में ब्रह्मगुप्त नामक गणितज्ञ का संबंध था, मतलब उनका जन्म हुआ था।
और इनकी रचना इनकी रचना बता दी कुहुक। कुहुक गणित ग्रंथ की रचना कौन सी है? ब्रह्मगुप्त की रचना कौन सी है? तो ब्रह्मगुप्त की रचना देखो मैं बता देता हूँ आपको, इसकी रचना है ब्रह्मगुप्त की रचना कौन सी है? तो ब्रह्मगुप्त की रचना है कुहुक, ये वाला प्रश्न था, है ना। और राजस्थान में किनका जन्म हुआ? कि राजस्थान के भिन्नमाल कस्बे में ब्रह्मगुप्त का जन्म हुआ। हमारा अगला क्वेश्चन है, गणित सार संग्रह की रचना किसने की थी? महावीराचार्य, श्रीधराचार्य, भास्कराचार्य या गणेशाचार्य? तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों महावीराचार्य। गणित सार संग्रह की रचना की थी महावीराचार्य। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और आगे भी हम ऐसे वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे। हमारा अगला क्वेश्चन है, गणित की वह कौन सी विधि है जो कर के सीखने के सिद्धांत पर काम करती है, जिससे छात्र अधिक सक्रिय रहते हैं व जिसके द्वारा नवीन तथ्यों की खोज की जा सकती है। हमारे सामने चार ऑप्शन है, प्रदर्शन विधि, प्रयोगशाला विधि, संश्लेषणात्मक विधि या प्रायोजना विधि। तो हमारा सही आंसर होगा प्रयोगशाला विधि। कौन सी विधि? प्रयोगशाला विधि। गणित की वह कौन सी विधि है जो करके सीखने के सिद्धांत पर कार्य करती है? तो प्रयोगशाला विधि करके सीखने के सिद्धांत पर कार्य करती है। हमारा अगला क्वेश्चन है, किसी खेल का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए उपयोगी गणित शिक्षण विधि है विश्लेषण, इकाई विधि, क्रिया विधि या संश्लेषण विधि। तो हमारा सही आंसर होगा क्रिया विधि। किसी खेत का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए उपयोगी गणित विधि है क्रिया विधि। हमारा अगला क्वेश्चन है, अबेकस का प्रयोग छोटे कक्षाओं में किस शिक्षण में प्रभावी होता है? बोलना सीखने में, लिखने में, गिनती में या हस्तलेखन में? तो हमारा सही आंसर होगा गिनती सिखाने में। अबेकस का प्रयोग छोटी कक्षाओं में गिनती सिखाने के लिए प्रयोग किया जाता है। हमारा अगला क्वेश्चन है, आप वृत्त की परिधि ज्ञात करने के लिए किस शिक्षण विधि का प्रयोग करेंगे? विश्लेषण विधि, इकाई विधि, क्रिया विधि या निगमन विधि? तो हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, निगमन विधि। वृत्त की परिधि ज्ञात करने के लिए हम निगमन विधि, शिक्षण विधि का प्रयोग करेंगे। ये सारे क्वेश्चन मैंने पुराने पेपर से लिए गए हैं। अगर आपको अच्छा लगे तो इसको लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। हमारा अगला क्वेश्चन है, पर्यवेक्षित स्वाध्याय विधि का गुण है व्यक्तिगत क्रिया विधि का गुण, पिछड़े बालकों को शिक्षा उपयुक्त ढंग से देना, तीसरा है छात्रों की पाठ्यपुस्तक का गहनता से विकास करना, या चौथा है उपयुक्त सभी। तो हमारा सही आंसर होगा उपयुक्त सभी। पर्यवेक्षित स्वाध्याय विधि का गुण ये है व्यक्तिगत क्रियाओं की विधि का गुण, पिछड़े बालकों को शिक्षा उपयुक्त ढंग से कराना, छात्रों की पाठ्यपुस्तक का गहना गहनता से विकास करना, ये सारे इसके अंतर्गत आते हैं।
हमारा अगला क्वेश्चन है, रेखा गणित का संबंध है संख्याओं से, प्रसार व विस्तार से, अंकों से या प्रतीक चिन्हों से। तो हमारा सही आंसर होगा प्रसार व विस्तार से। रेखा गणित का संबंध है प्रसार व विस्तार से। हमारा अगला क्वेश्चन है, गणित सभी विज्ञानों का सिंह द्वार और कुंजी है, यह विचार किसका है? डटन, हागबेन, रोजर बेकर या पी सेम। तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों रोजर बेकन। गणित सभी विज्ञानों का सिंह द्वार और कुंजी है, यह कहा था रोजर बेकर ने। हमारा अगला क्वेश्चन है, पाठ्यक्रम निर्माण के सिद्धांत हैं समन्वय व सुसंगठित, या दूसरा ऑप्शन है उपयोगिता व जीवन से संबंधता का, तीसरा है क्रियाशीलता व परिवर्तनशीलता का, और चौथा है उपयुक्त सभी। तो हमारा सही आंसर होगा उपयुक्त सभी। पाठ्यक्रम निर्माण के सिद्धांत समन्वय, उपयोगिता, क्रियाशीलता व परिवर्तन, यह सभी आते हैं। अगला क्वेश्चन है, वृत्त की परिधि तथा व्यास से संबंध ज्ञात करने हेतु किस विधि का उपयोग करते हैं? आगमन विधि, संश्लेषण विधि, निगमन विधि या प्रयोगशाला विधि। तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों प्रयोगशाला विधि। वृत्त की परिधि तथा व्यास में संबंध ज्ञात करने के लिए हम प्रयोगशाला विधि का उपयोग करते हैं। हमारा आज का आखिरी क्वेश्चन है, किस विधि के अंतर्गत यह निर्धारित किया जाता है कि पूरे अध्याय में कितने शीर्षकों के अंतर्गत व कितने कालांशों में किन किन दिनों को पढ़ाना है? आगमन विधि, खोज विधि, निगमन विधि या इकाई योजना विधि। तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों इकाई योजना विधि के अंतर्गत हम यह निर्धारित करते हैं कि पूरे अध्याय में कितने शीर्षकों के अंतर्गत व कितने कालांशों को और कितने दिनों तक पढ़ाना है। यह इन सारी विधियों का उपयोग हम इकाई योजना विधि के द्वारा करते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करें और इसकी पीडीएफ में आपको इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दे दूँगा और आप टेलीग्राम ग्रुप में जाकर भी वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं।